दोस्तों आज मैं आपको एक सो आज़ फीट लंबी अगरवत्ती के जो है दर्सन कराने आया हूँ मैं आपको बता दू इस अगरवत्ती को जो है अयुद्या में इस समय प्रज्वित कर जिया गया है और इसकी सुखन्द से पूरा अयोध्या सुखन्दित हो गया है मैं आपको बताऊंगा ये कितनी मोटी है और इसमें कितनी लागाद लगी है और आपको हे कह और बात बता देता हूँ कि इसमें पंच तक्त का यूज़ किया गया है और अब भी जो है इस पर लगातार गाय के घीका जो है इस्तमाल किया जा रहा है यहाँ पर कुछ संत टोली भी बैटी ही इंचे भी हम जो बात करेंगी उससे पहले मैं आपको देखिए यह दिखा रहे तरहीं किस तरीके से जो है देखिए कितनी इसकी मोटा ही है यह मेरी भुजाओ में भी जो है मुश्किल से आ रही है तो आप समझ सकते हैं और यह भी मैं आपको बताएंगे कि यह कितने दिन तक जो है अयुद्या को जो है सुगंद मही करेगी तो यहां पर संत टोली बैटी हुई है तो आईए मैं जो उनसे बात करता हूँ इसके बारे में जो थोड़ी सी जानकारी लेता हूँ जैस्री राब महराज जी अब यहां बाई बरवार बड़ोद्रा बड़ोद्रा से आए महराज जी यह बताईए सबसे पहला सवाल मेरा यह है कि इसमें कितनी लागात आई है पांच लाक रुपे लागात आई है तो यह बताईए ऐसा क्या माँगाता वगवान से कि 108 फुटकी लंबी अगरवत्री आपने जलाई है 500 साल के बाद हमरे परभू स्री राम लला जी तो यह कितने दिन तक प्रजुरित होने वाली है 21 दिन तक चलेगी इसमें कौन-कौन से तत्ती उज किये गए माराजी अच्छा माराजी अच्छा माराजी इसकी मोटा ही कितनी होगी लगए गुलाई है इसकी मैं दिखाए देता हूँ यहाँ पर देखे एक घीवी सामने जो लगातार रखा हुआ है इससे लगातार प्रजृत किया जा रहा है और इसकी आप सुगंद देख सकते हैं वास्तम में ही इसकी जो है सुगंद बहुत सांदार है और यह इसी प्रकार से जो है अध्या को जो है सुगंद करती रहेगी एकीस दुनों तक लगातार और यहाँ पर भक्त राम भक्तु हैं यहाँ पर इसके दरसन करने आ रहे हैं तो आप भी जो है इसके दरसन लाव ले सकते हैं आपको देखे पूरी चल करके दिखाए तो निवेदन यही करूँगा कि इस वीडियो को पर इस अगरबत्ती को प्रजलित कर दिया गया है क्योंकि प्रिसासन की तरफ से इनको जो है अनुमती नहीं मिलीती राम मंदिर में तो इसलिए इसे यहाँ पर जो है नुवेदन पर प्रजलित कर दिया गया है तो मैंने सोचा आप सभी को जो है इस अगरबत्ती की जो है दरसन लाब करा देता हूं, तो आप भी कमेंट करके जैसी का मवशी लिखेगा, क्योंकि एहद्या इस समय चर्चाओं का विसे बना हुआ है, सभी राम भक्त अपने अपने तरीके से खुशियां मना रहे हैं, इसकी आप लौ भी देख सकते हैं, किस तरीके से इसकी लौ लग